दोस्तों हमारे वी स्मार्ट और हैंसम होने के साथ साथ काफी इनोसेंट भी हैं लेकिन कि आपको ये पता है कि एक बार बहुत ही सारे लोगों ने वी का काफी मज़ाग बनाया था क्योंकि बीटेस रन के एक एक एपिसोड पर वी को इंग्लिश अल्फाबिट्स नहीं आ रहे थे हाला कि दोस्तों इस इशू को आर्मी के बीच में काफी क्रिटेसाइस किया गया था और आर्मी का ऐसा मानना है कि वी का मज़ाग बनाना काफी ज़्यादा गलत बात थी बीटेस के मेंबर्स को कुछ कोड्स और अल्फाबेट्स को खोजना था और अगर वो ऐसा कर लेते तो उनको सर्प्राइस गिफ्ट मिलता दोस्तों इसी के दोरान देखा गया था कि जब वी अल्फाबेटिकल रूम में पहुचे और उनको हिंट के तौर पर बताया गया कि A, B, C, D गाने लगे दोस्तों जिस तरीके से B, A, B, C, D बोल रहे थे वो इंडियन लोगों की तरह काफी जदा सिमिलर साउंड करा था क्योंकि हम लोग भी इसी तरीके से बच्पन में A, B, C, D गाते वे सीखते हैं हला कि दोस्तों में बात ये थी कि जब B, W पर पहुचे तो उसके बाद वो काफी कन्फ्यूज हो गए थे और X की जगा S बोल रहे थे जिसको स्टाफ ने करेक्स किया और उन्हें बताया कि वहाँ पर X आता है और इसके बाद B को अपना लास्ट कोड नमबर पता चला हला कि दोस्तों इस वीडियो को जहां आर्मीस काफी क्यूट और प्यारा मान रही थी वहीं काफी सारे BTS haters W का मजाग बनाने लगे और ये बोलने लगे कि W अनपढ़ है या फिर उनको पढ़ाई नहीं आती हला कि दोस्तों मैं आपको क्लियर कर दूं कि वी की इसमें कोई भी गलती नहीं है और उनको अनपढ़ बोलने का किसी को भी कोई हथ नहीं क्योंकि Korean education system के हिसाब से वी ने काफी अच्छे से पढ़ाई करी हुई है साथी साथ दोसो इंग्लिश ना आना Koreans की कमजोरी ही मानी जाएगी क्योंकि वहां पर इंग्लिश को बहुत ही कम इंपोर्टेंस दी जाती है दोस्तों एक्चली पहले कोरिया में बहुत ही कम लोग आते थे और और कोरियन भी फॉरन ट्रेवल नहीं करते थे जिसकी वज़े से उनकी कंट्री में इंग्लिश लैंग्विज को या फिर फॉरन लैंग्विज को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती हाला कि ये ज़िए कहना था कि बीच्छ को या फिर बाकी सभी लोगों को चोटी क्ला उसका स्टमाल नहीं करते हाला कि अपको बीटेस की इंग्लिश का अफिएची हो गई है क्योंकि वो अपने फैन से इंटरेक्ट करते रहते हैं और इसलिए आर्मी को लगा कि वी का इस तरीके से मजाग बनाना बहुत ही बुरी बात है तो दोस्तों मुझे कमेंट्स में जरू याग इंग्लिटियोमे